Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज के video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने Samsung A03s के फ़ोन में Display Fingerprint कैसे लगाएंगे। आप अपने फ़ोन को Display Fingerprint के द्वारा अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं, आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी अनलॉक नहीं कर पाएगा। गाइस सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी पासवर्ड वगैरह पैटर्न वगैरह लगाएं उसको रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए। इसके बाद आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद आपको यही वाला एप्लीकेशन दिखाई देगा। एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। इसको डाउनलोड कर लीजिए और फटाफट इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे परमिशन मांगी जाती है, आपको यहाँ पे परमिशन दे देनी है। अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपना इंटरनेट ऑफ रखना, वरना यहाँ पे आपको ऐड शो होगा। इसके बाद आपको स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है वॉलपेपर का ऑप्शन। वॉलपेपर के ऑप्शन पे सिंपली आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप लोगों को फिर से परमिशन मांगी जाती है, काफ़ी ज़्यादा परमिशन मांगी जाती है, बट आपको यहाँ से परमिशन अलाउ कर देनी, परमिशन दे देनी। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ वॉलपेपर आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, बट गाइस मैं यहाँ पे आपको वॉलपेपर अप्लाई करना नहीं बता रहा हूँ, Display Fingerprint लगाना बता रहा हूँ। उससे पहले लेकिन गाइस किसी भी एक वॉलपेपर पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जो भी जो भी आपको अच्छा लग रहा है वॉलपेपर उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूरे डिस्प्ले में कहीं भी आप लोग एक जगह पे चार बार टैप करिए। जैसे कि देख सकते हैं इस स्थान पे मैं चार बार टैप करता हूँ। नेक्स्ट के ऑप्शन पर इसके बाद क्लिक करिए, उसी स्थान पे फिर से आप लोगों को चार बार टैप करना है। इसके बाद फिर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे जो है पिन बनाने का ऑप्शन आ जाता है। फोर डिजिट का कोई भी पिन आप यहाँ पे बना सकते हैं और जो है यहाँ से पिन को दोबारा इंटर करके कंफर्म कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप उसका आंसर कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जो भी आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन इंटर किया है और जो भी यहाँ पे आंसर उसका टाइप किया है आपको याद रहना चाहिए। इसके बाद आप लोगों को सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से फिर से लास्ट स्टेप जो की है, यहाँ पे आपको उसी वॉलपेपर की आपको थीम बन के आ जाती है। यहाँ आप देख सकते हैं क्लॉक ऊपर लगा है, किसी में एनालॉग जो क्लॉक है, किसी में डिजिटल क्लॉक है, किसी में डेट है, किसी में नहीं है। तो यहाँ पे जो भी आप लोगों की स्टाइल अच्छी लग रही हो उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को यस का ऑप्शन दिखाई देगा, यस के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही यस के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। अब इस एप्लीकेशन को आप लोग क्लोज कर सकते हैं, कट कर सकते हैं। अब अपने फ़ोन को फाइनली करते हैं लॉक, और लॉक करने के बाद जैसे ही अपने फ़ोन को अनलॉक करना चाहेंगे, हमने कोई लॉक लगाया नहीं, स्लाइड वाला लगाए हैं। जैसे ही स्लाइड करते हैं यहाँ से आपका आपका जो है Display Fingerprint मांगा जाता है। कहीं भी कोई भी अगर आपके फ़ोन में टच करता है आपका फ़ोन ओपन नहीं होगा। जहाँ पे आपने चार बार टैप किया था वहीं पे लगातार दो बार टैप करिए, तुरंत आपका फ़ोन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। तो गाइस इस तरीके से आप भी अपने फ़ोन में Display Fingerprint लगा सकते हैं। अगर आपको Video यूजफुल लगे तो प्लीज़ Video को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।